हॉकी टीम की कप्तान रह चुकी अंसुता लकड़ा आज सबसे ज्यादा खुश थी। वजह थी कि उनके गृह जिले में हॉकी प्रतियोगिता का एक बड़ा आयोजन हुआ, जिसका उद्घाटन मुख्यमंत्री hemant soren ने किया। अंसुता लकड़ा से बात की है सहयोगी अजय लाल ने।
आज हॉकी प्रतियोगिता का आयोजन हो रहा है और इस आयोजन से सबसे ज्यादा कोई शख्स यदि कोई खुश होगा तो वो होंगी सिमडेगा की बेटी अंसुता लकड़ा जी हमारे साथ हैं। मैडम, मैंने मुझे जो जानकारी मिली कि इस stadium के लिए आपने बहुत कोशिश की थी।
Hello, hello, mic check, hello. Hello, mic check, one, two, three, four.
आ, बिल्कुल आ, मैंने जैसे देखा था इनकम्प्लीट था स्टोटर, तब मैंने डीसी लकड़ा जी थे, दीप प्रभा लकड़ा, उनको मैंने रिक्वेस्ट किया सर हमारा स्टोटर बनते बनते रह गया, सो सर इसको क्या कंप्लीट हम लोग कर सकते हैं ताकि हमारे जो सिमडेगा के खिलाड़ी हैं वो इसमें ट्रेनिंग करेंगे और वो आगे बढ़ेंगे।
और मुझे जो जानकारी मिली कि आपने हॉकी का एबीसीडी भी इसी स्टेडियम से सीखा था।
आ, इसी से, इसी स्टेडियम से नहीं बोलूँगी मैं, एक्चुअली मेरा अपना घर गांव में मैं सीखी थी, तब मैदान था, मैं इधर खेलने भी आई थी एक दो बार, और जब मैं इंटरनेशनल मैच खेल रही थी तब ये स्टोटर बना था, तो मैं इसमें हम लोग एग्जीबिशन मैच भी खेले थे सारे इंटरनेशनल जितने के झार-, जितने Jharkhand के।
मैदान था उसमें ये। आज कैसी फीलिंग है अंसुता जी आपको ये सब देखकर?
मुझे बहुत खुशी हो रही है कि यहाँ पे हॉकी इंडिया ने नेशनल कराने का ये जो, अ, डिसीजन लिया है ये बहुत ही अच्छा है हमारे सिमडेगा के लिए, हमारे जितने भी आने वाले खिलाड़ी हैं उनके लिए बहुत ही लाभदायक है। और इस टूर्नामेंट से हमारे जितने भी सिमडेगा या Jharkhand के प्लेयर को दे-, सीखने को मिलेगा, जो गांव के बच्चे हैं वो आके देखेंगे, वो बहुत कुछ सीख सकते हैं।
और जानकारी मिली है कि ज्ञानेंद्र जी पहली बार किसी प्रतियोगिता में हिस्सा लेने आए हैं। सर, आपका Jharkhand में स्वागत है, क्या कहना चाहेंगे इनके प्रयास को, इनके जो एफर्ट थे?
नहीं, इनकी एफर्ट बहुत हमको अच्छा लग रहा है कि वो सिमडेगा जैसा मैंने पहले भी बोल चुका है कि यहाँ से इंटरनेशनल लेवल का और ओलंपियन वगैरह वगैरह इतना खिलाड़ी जो है भारत के लिए यहाँ से निकल गया है।
भोला जी, ये सब देखकर कैसा लग रहा है आपको?
ऐतिहासिक सिमडेगा के लिए आज का दिन ऐतिहासिक है और एक सपना था सिमडेगा में नेशनल कराने का, आज पूरा हुआ।
सिमडेगा की बेटी अंसुता लकड़ा काफी प्रयास के बाद जिस जगह पर मैं खड़ा हूं, मैं दिखाने की कोशिश करता हूं, बहुत पहले ऐसे ही एक मैदान हुआ करता था। अंसुता भी यहाँ खेलने आई थी, लेकिन अच्छी बात यह है कि लगातार प्रयास के बाद ये पूरा का पूरा हॉकी स्टेडियम शक्ल में आया और अब चीज़ें धीरे-धीरे उस मुकाम पर पहुंचती जा रही है जिसकी पहचान पूरे भारत में सिमडेगा को है। उम्मीद की जानी चाहिए कि हॉकी को लेकर सिमडेगा की जो पहचान पहले से बनी हुई है, इस आयोजन के बाद उसमें और ज़्यादा निखार आएगा। कैमरामैन देवाशीष के साथ अजय लाल, News11 Ranchi.